आदाब दोस्तों, मैं हूँ Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा हज 2020 से जुड़ा हुआ है। सऊदी अरबिया के मक्का मदीना में हर साल हज के लिए 25 लाख के करीब लोग हर साल अलग-अलग देशों से जाते हैं। दो लाख से करीब ज़्यादा लोग सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान से जाते हैं, लेकिन इस बार कोरोना के चलके के की वजह से हज को लेकर के किसी भी विदेशी को अनुमति नहीं मिली कि वो सऊदी अरबिया जाकर के हज कर पाए। अब सऊदी अरबिया के अंदर जो लोग हैं उन्हीं को लेकर के पिछले दिनों एक ऑर्डर आया था कि जो लोग सऊदी अरबिया के अंदर ही रह रहे हैं, मतलब जो चाहे सऊदी के नागरिक हों चाहे विदेशी नागरिक हों, जो इस समय सऊदी अरबिया के अंदर हैं वही लोग हज पर कर, कर पाएंगे। अब इसको लेकर के एक ऑर्डर आज और नया आया और कई सारी गाइडलाइन भी जारी की गई हैं। जो लोग हज करेंगे उसमें 30% लोग सऊदी अरबिया के होंगे, यानी कि सऊदी नागरिक होंगे, और 70% लोग बाकी लोगों को अनुमति मिलेगी। इसके अलावा सात ख़ास तौर से बातों पर हम जिक्र करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें होंगी ख़ास तौर से। सबसे पहली चीज़ है कि जो तवाफ़ के जो सिस्टम होता है, दरअसल जो, आ, मक्का का जो काबे का जो तवाफ़ किया जाता है जिसमें चारों तरफ लोग घूमते हैं, उसमें कम से कम डेढ़ मीटर की सोशल डिस्टेंसिंग, शारीरिक दूरी की बात की गई है कि तवाफ़ के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग को लागू किया जाएगा और डेढ़ मीटर की कम से कम दूरी रखनी होगी। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि खाना काबा को छूने पर रोक रहेगी। जिस तरह से पहले जाकर के खाना काबा को छूते थे, चूमते थे, अब वो खाना काबा को छूने का सिस्टम नहीं होगा। दूर से ही आपको सिर्फ तवाफ़ करना होगा, खाना काबा के करीब आप नहीं जा पाएंगे। इसको सिलसिले में बैरिकेडिंग की गई है। तीसरी चीज़ ये है कि एक साथ इकट्ठा, इकट्ठा होकर के नहीं बैठ पाएगा कोई भी, इकट्ठे होकर के बैठने पर रोक होगी, हाजी एक जगह इकट्ठा होकर के नहीं बैठ पाएंगे। उसके अलावा फेस मास्क को मैंडेटरी कर दिया गया है, सैनिटाइज़र को मैंडेटरी कर दिया गया है, प्लस 50 प्रत-, जो स्क्वायर फीट होता है, 50 स्क्वायर मीटर, सॉरी फिट नहीं मीटर, 50 स्क्वायर मीटर के टेंट में सिर्फ और सिर्फ 10 लोगों के रहने की अनुमति होगी, उससे ज़्यादा लोग वहाँ पर नहीं रह पाएंगे। उसके अलावा अल्कोहल युक्त सैनिटाइज़र को परमिशन दे दी गई है कि आप अल्कोहल युक्त सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करेंगे। और उसके अलावा सबसे बड़ी चीज़ ये होगी कि रोज़ाना जो है जितने भी हज यात्री वहाँ पर होंगे, चाहे वो सऊदी के नागरिक हों चाहे वो विदेशी नागरिक हों, उन सभी को सैनिटाइज़ किया जाएगा, उन सभी के रोज़ाना चेकअप किए जाएंगे, उन सभी का टेम्परेचर चेक किया जाएगा, उन सभी को अगर किसी को भी कोई दिक्कत होती है तो वहाँ पर डॉक्टर्स की सुविधाएं रखी जाएंगी। तो ये कई सारे बदलाव इस बार हज में किए जाएंगे। ख़ासतौर से जो बड़ा बदलाव जो हमें लगता है वो ये है कि खाने काबा को छूने की अनुमति इस बार नहीं होगी। और तवाफ़ के दौरान जो बड़ा सवाल यह है कि क्या तवाफ़ के दौरान लोग डेढ़ मीटर की सोशल डिस्टेंसिंग या शारीरिक जो डिस्टेंसिंग होती है उसको जो है मेंटेन कर पाएंगे, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल होता है। बहरहाल हज को लेकर के इस बार सिस्टम बदला है, तो हम दुआ करते हैं कि अगली बार जो है हर चीज़ें सुध-, सुधर जाएं और अगली बार पहले की तरह हज हो, लेकिन इस बार हज का तरीका कुछ अलग होगा। तो ये सारे जो एग्जाम्पल्स हैं, ये सारे जो नियम हैं, ये बनाए गए हैं, इस बार इन नियमों को लागू करके ही हज किया जाएगा।
हमारी आपसे दुआ है कि जितने भी लोग हज पर जा रहे हैं वो सब लोग हमारे लिए भी दुआ करें और बाकी लोगों के लिए भी दुआ करें और कोरोना से पूरी दुनिया को जल्द से जल्द आसानी मिले, इसके लिए दुआ ज़रूर की जाए। आपको ये एपिसोड कैसा लगा ये ज़रूर बताइए। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय में ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।